दो से तीन मिनट अंदर बाहर करते ही अगर आपका वीर्य झड़ जाता है, आप ज़्यादा देर तक अपनी बीवी के साथ ठुकाई नहीं कर पाते, आपकी मर्दाना ताकत कमज़ोर हो चुकी है, बचपन में आपने बहुत ही ज़्यादा मास्टरबेशन किया है, हिला हिला कर अपनी मर्दाना ताकत को गंवा दिया है, जिसकी वजह से आज दो से तीन मिनट से ज़्यादा ठुकाई नहीं कर पा रहे, तो आप इस औषधि का इस्तेमाल कर लो। अस्सी साल का बूढ़ा भी इस औषधि को एक खुराक खा लेता है तो चार चार जवान औरतों का पानी एक साथ झाड़ देता है और जवान मर्द इस औषधि को खाकर बीवी के पास चला जाता है तो ठोक ठोक कर बीवी की गुफा सुझा देता है। बीवी चार दिन टांगे फैला कर चलती है। इस औषधि में है इतना जोश। तो चलिए जानें इस औषधि के बारे में। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर दें ताकि अगली आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो ध्यान से देख लो और पहचान लो इस अद्भुत औषधि को। यह ilayachi है और दूसरी चीज़ आपको चाहिए दोस्तों bhindi. ilayachi और भिंडी का इस्तेमाल करके आप अपनी खोई हुई मर्दाना ताकत को वापस पा सकते हैं और अपनी बीवी की ठुकाई करके उसकी इच्छा को भर सकते हैं। आप लोगों के बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि सर मैं जैसे ही डालता हूँ वीर्य झड़ जाता है। आप इस औषधि का इस्तेमाल करें, तीन से चार घंटे लगातार ठुकाई करेंगे फिर भी जल्दी आपका जोश ख़त्म नहीं होगा। तो सबसे पहले आपको प्रतिदिन दो भिंडी शाम के समय बीच में से फाड़कर उसे छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेना है। जितना छोटा हो सके उतना छोटा आपको भिंडी को काट देना है। उसके बाद आपको ilayachi का चूर्ण, आपको ilayachi का चूर्ण एक चम्मच की मात्रा में और दो भिंडी का कटा हुआ पीस गिलास में डालकर पानी डाल देना है। ऊपर से आपको ilayachi का चूर्ण डालकर उसे रख देना है। पूरी रात रखने के बाद सुबह उठकर आपको उसे पी जाना है उस पानी को, और चबा चबा कर भिंडी को खा लेना है। सिर्फ लगातार तीन दिनों तक इस्तेमाल करो, घोड़े से भी ज़्यादा तेज हो जाएगी आपकी मर्दाना ताकत। तो फ्रेंड्स, अगर आपको यह वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें। Bye bye friend.